शोशल मीडिया पर एक वीडियो वारेल हो रहा है जिसमें 36 गड के सीएम बुपेश बगेल पर पोड़े बरसाय जा रहे हैं दरासल बुपेश बगेल ओडिसा के दूर के चीले में पहुचे ते गोवर्धन पूजा में शामीलों ने उसी दोरान उन्हेंने पोड़े का पलहार सहने का परंपरा निभाया आज यानी 15 नवंबर को देश भर में गोवर्धन पूजा की जा रही है ऐसे में 36 गड में भी ये तिवार मनाया जा रहा है लेकिन अलग तरीके से शोशल मीडिया पर एक वीडियो जारी हुआ जिसमें 36 गड के मुख्य मंतरी बुपेश बगेल को एक शक्स पोड़े मारते हुई नजर आ रहा है दरासल मुख्य मंतरी हर साल की तरह इस साल भी दिपावली के बाद गोवर्धन पूजा के लिए आज दूर की जीले पहुचे है यहाँ पर उन्होंने सभी लोगों की मंगल कामना के लिए सांटा का परहार जोने की परंपरा ने भाई आपको बता दे कि इस परंपरा में सांटे से परहार करने का काम गाउं के बुजर्ग भरोसा ठाकुर करते थे हाला कि इस साल उनका दिहान थो गया उनके बाद इस परंपरा के अनुसार सांटा मारने के रिसम उनके बेटे बिरेंदर ठाकुर ने अदा की मुख्य मंगरी बगेल ने बताया यह परंपरा सबकी खुशहारी के लिए निभाई जाती है